हेलो दोस्तों मैं हर्शिता और आप देख रहे हैं ट्विंस माईवल सपने हर कोई देखता है ऐसा कोई भी इंसान नहीं है जो सपने नहीं देखता हाँ ये अलग बात है कि कोई इंसान जादा सपने देखता है कोई कम सपने देखता है लेकिन सपने जरूर देखता है लेकिन अगर गर्वती महलाए किसी ऐसी चीज को या कोई ऐसे तथे इस थान कुछ भी चीज अगर वो लगतार देख रहे हैं अपने सपने में या वो या तो उनके पती अगर किसी स्पेसिफिक चीज को लगतार अपने सपने में देख रहे है तो उसका कुछ न कुछ संकेत होता है कोई चीजे अनुमान लगाए जा सकती है कि आपको बेटा होगा या बेटी होगी कुछ ऐसी interesting facts है तो उसी के बारे में आज इस वीडियो में discuss करेंगे तो प्लीज मेरे वीडियो को शुरू से लाश्ट तक जरूर देखेगा अगर पसंद आये तो प्लीज लाइक करना मत भूलिएगा सबसे पहली चीज अगर आप किसी भी तरह का फल देखते हैं सपने में चाहे वो अमरूद हो, सेब हो, अंगूर हो अगर वो पेड़ पे लटक रहा है, या फिर आप उसे खा रहे है या आपके घर में रखी है, आपको नजर आ रही है अगर सपने में आप फल को देखते हैं तो मान के चलिए कि आपके घर जो होने वाली संतान है वो एक बेटा है जी हाँ, ये जो बात बोल रही हूँ, 100% सही है और कुछ ऐसी इस्तरियां, गर्वती महिलाए अगर कुछ वस्तू ऐसे देखेंगे, जैसे गोल्ड की वस्तू अगर देखती है चाहे वो आपके कान के बालिया हो, जुनके हो, रिंग हो, anything गोल्ड की अगर है, वो अगर उन्हें पराप्त होती है जी हां, पराप्त होती है, अगर कोई person आपको gift के तौर पर देता है चाहे वो आपके husband है, परिवार के कोई भी सदस्य, अगर आपको लगता है कि सपने में आपको कोई गोल्ड की चीज़े दे रहा है तो मान के चलिए कि आपके घर में बेटा होगा लेकिन जहां तक gold की चीज़े हैं अगर मान लीज़े कि आपने सपना ये देखा कि आप दूसरे person को दे रहे हैं तो जो सामने वाला person है उसके घर में बेटा हो सकता है या तो कुछ लाब की संकेत उसे समझा जा सकता है कि उनके घर में कुछ लाब होने वाला है अगर आप प्राप्त करते हैं तब समझ जाना चाहिए कि आपके घर में शुब आने वाला है, पेटा आने वाला है, लाब होने वाला है दूसरी चीज, सेम इसी तरह से अगर कुछ अगर चांदी की वस्तु अगर आप देखते हैं कि आपको किसी से प्राप्त होई है जी हां प्राप्त होई है तब आप समझ जाए कि आपके घर प्यारी सी लक्षमी आने वाली है जी हां लेकिन वही पर अगर आप सामने वाले को कुछ देते हैं तो वो जो लाब को दिया तो उनके हाँ डाफीनेटनी को लड़की होने के चांसेज यह वाला बहुत जादा ट्रस्टिट है क्योंकि जितने भी लोगों से जैसे की आसपास जितने भी मेरे परिवार वाले या जब कुछ ऐसे सपने कभी देखे हैं, वो बिल्कुल सच हुए हैं, तो इस बात से आप शॉर हो सकते हैं, अनुमाल लगाया जाता है, 99% cases में ये सच होता है, 1% variations है, ये तो हुई सोने और चांदी की वस्तु है, तीसरी चीज, अगर आप देख रहे हैं कि लहलहाता हुआ, अगर पानी आप देख रहे हैं, समुंद्र के किनारे हैं, या फिर आप किसी नदी के किनारे हैं, बीचेस पे हैं, अगर आप देख रहे हैं, या फिर आपके आपको कोई पेंटिंग मी नजर आती है, उस वक्त भी आपको ये समझ जाना चाहिए, कि आपके घर में जो होने वाला जो बच्चा है वो एक लड़का होगा तो इस तरह के अनुमाल लगाये जाते हैं सब के अलग-अलग धारणाय होती है लेकिन क्या सही है क्या नहीं है सब तो उपर वाले के हाथ में आपको जो मिलता है आपके लिए जो बेस्ट चीज जो दिजर्व आप करते हैं वो ही भगवान आपको देता है तो बस उसे ऐसे फन की नियत से देखिए Last but not the least सपने वो नहीं होते हैं जिसे हम सोने के बाद रात में देखते हैं सपने वो होते हैं जिसे हम खुली आँखों से देखते हैं और उसको पूरा करने में हमारी नींद उड़ जाती है जी हाँ अगर आप चाहते हैं कि मैं सपने से related इसका दूसरा भाग भी बनाओ तो प्लीज मुझे कमेंट जरूर करिएगा कि आपको दूसरा भाग चाहिए या नहीं चाहिए और अपने feedback आप जरूर देते रहें ये कमेंट में मुझे बहुत अच्छा लगता है इतना जादा आप लोग मुझे प्रोचसाहित करते हैं इतना support करते हैं मुझे काफी अच्छा लगता है इसके लिए दिल से धन्यवाद और जो भी viewers जो पहली बार देख रहे हैं उनसे request है कि please मेरे चैनल को subscribe कर लिजे आपको बहुत अच्छी information ज़रूर दूँगी Thank you so much for watching Twins 5-1